जी याडा इसी में अभी हम लोग बात करेंगे रियाडा के बारे में हो सकता है यहां से question पूछ ले जाया जहरकन के एक्जामों में जैसेसी में और जैसेसी में तो यहां से जो भी चीजें है वह important हो सकती है आप लोगों के लिए तो दोस्तों हम लोग अभी यहां पर यानि कि वोकारो इंडिस्ट्रियल एरिया डेवलोप्मेंट अथरिटी के बारे में साथ इस प्याडा के बारे में भी हम लोग ने देख लिया था संतल प्रगना इंडिस्ट्रियल एरिया डेवलोप्मेंट अथरिटी के बारे में उमिद करता हूं कि आप लोग यह तीनों लोडी में है कि मैजिन बता दिया तो बात करते है यहां पर रियाड के बारे में जिसका फूल ऺं जो होता है वो ओता राचि इंडर्स्ट्रियल … तो यहां इसका फुल फूम है , पूल फूम को भी आप लोग धियां रखेंगे तो नाम को इसका Tryords, इसके फूल फूम में है क्योंकि नाम को मिनिस्ट्रेल एरिया रांची में पढ़ता है तो यह इसका मुख्याले है कारिया ले तो यह आप लोग द्यान रखेंगे रांची इसका इस्टेब्लिस्मेंट कब हुआ था उसको देखते हैं तो यह हुआ था 1973 में यह भी आप लोग याद रखेंगे यह भेरे भेरे इंपोर्टेंट है 1973 1973 में इसका इस्थापना हुआ था यानि कि रियाड़ा का इस्थापना हुआ था यह आप लोग याद रखेंगे कि रियाड़ा जहारखन के उत्री छोड़ानाग पर प्रमंडल दचनी छोड़ानाग पर प्रमंडल और प्लामू प्रमंडल के कुछ जीलों में कारी रत है यहाँ पर यह विकास का काम करती है तो आप लोग इसको भी ध्यान रखेंगे तो अब देखते हैं यह करके इन उत जो है प्रमंडलों में कौन-कौन से जीले हैं अब देखे सबसे पहले बात करते हैं प्लामू प्रमंडल में तो प्लामू प्रमंडल के कौन-कौन से जीले हैं जहाँ पर यह है यह है प्लामू प्रमंडल का सबसे पहले बात करते हैं प्लामू जीला में तो प्लामू जीला अब बात करते हैं उत्ते चोटवनगपपुर परमंडल में आप बात करते हैं नामें कौन-कौन से जिलह और कौन-कौन से जगह हां है उत्ती काहा है जो मनुंकर डीघ्यार का है स्चालकौन जिख़ंगी और बात किरते हैं पहले कोडर्मा जीला में सबै confuk royalty-inea रियाडा काम करता है रामगढ जिले में तो रामगढ इंडेस्टियल एर्या काम करता है यहां रियाडा जो कि उत्र उत्रे। attributes पर्मंडल में आता है अब देखते हैं इसी में एक और जीला है हजारवाग जीला तो हजारवाग जीला में कौन-कौन से जगह हैं यहां पर ध्यान रखेंगे तो पहला हजारवाग इंडेस्ट्रियल एरिया में यहां काम करता है साथ साथ बरही इंडेस्ट्रियल एरिया में सिखनी हजारवाग इ इन जगहों पर यह काम करते हैं प्लामूप्रमंडल में हजारेगवाग इंडिश्ट्रेया बर्ह इंडिश्ट्रेया और बाभाणी हजारेगवाग जीले के अंतरगत में हैं तो यहां टोटल तीन जीलों में काम करता है यह भी आप लोग ध्यान रखेंगे और पलामू परमंडल के अंतरगत में दो जीलों में दो डिस्टिक हैं वहाँ पर यह काम गता है यह भी आप लोग याद रखेंगे अब बात करते हैं दोस्तों राची परमंडल याने कि यहां है दच्छीनी छोटनागपूर परमंडल का तो यहां पर देखते हैं गूमला जिले में सबसे पहले तो गूमला इंडिस्टिल एरिया गूमला में यहां कारेरत है साथ साथ तेन सेरा इंडिस्टिल एरिया यह भी गूमला में है तो यह दच्छीनी छोटनागपूर परमंडल में कारेरत है गूमला जिले के अंतरगत म गुंबला इंडिस्टिल एरिया और तेन सेरा इंडिस्टिल एरिया गुंबला जिले में है अब बात करते हैं लोहरदगा जिला में तो लोहरदगा जिला में है लोहरदगा इंडिस्टिल एरिया लोहरदगा तो यह है लोहरदगा में लोहरदगा इंडिस्टिल एरिया में य चीजे दिखते हैं तो दिखने से पहले कोखर राची में है यहां इंडिर्श्ट्राइया यहां पर भी कारियरत है तुपुदाना इंडिर्श्ट्राया जिसमें फेज 1 और 2 यहां पर काम हो रहा है तो आप लोग यह धियान रखेंगे रहें यहां पर रियाड़ा आगे देखते हैं टाटी सिल्वे इंडेस्ट्रिल एरिया यहां पर भी फेजबन और फेजटू तो दो फेजबन यहां पर भी उद्धोगों को बढ़ाया जा रहा है दो फेजबन और फेजबन और फेजटू जो है टाटी सिल्वे इंडेस्ट्रिल एर ये भी आप लोग याद रखेंगे कुली ओर मापा यह काम जगा है और मघि मैं तो यहां पर भी रहा काम कर रहा थे यह जगा को अपतर ABOUT यहां लोगों को Fast औरमाजी के ही पास में है डॉला वृरमाजी चल्मीर जिसको कहाते हैं वह अभी चक्ला में है। वह सारे लोगों को याद हो गई है। इसके अलावा में है नगडी में प्राशी के नगरी में ही एक जगह है सहर तो यहां पर भी है नगरी इंडेस्ट्रियल एरिया जो है वहां पर भी रियाड़ा काम कर रहा है बरहे चान्धों इंडेस्ट्रियल एरिया तो बरहे जो की है चान्धों में ही है बरहे नाम का जगह यहां पर भी इंडेस्ट्रियल के रूप में यहां काम हो रहा है साथ साथ चक में बुर्मू तो यह बुर्मू जीला है जो बुर्मू परखंड है चक में जगह पर इंडिस्ट्रिल एरिया है यहां पर भी रियाड़ा की और से काम हो रहा है तो यह आप लोग याद रखेंगे तो दोस्तों यहां पर इस प् जा रहा है रियाड़ा की और से और जितने भी उद्धुधंदे हैं छोटे छोटे या बड़े जितने भी उन सारे चीजों को बढ़ाया जा रहा है तो इस परकास से आप लोग ने देख लें यहां पर कि कितना है यहां पर इंडुर्स्ट्रेल एरिया रांची और यह जो है रांची पुरा मंडल जो है यहां पर लिखा हुआ लेकिन यह दच्छी नी छोटा नापूर पुरा मंडल के अंतरगत में है इसका मुख्याले जिला और रांची जिले में टोटल तीन जिलों में रियाड़ा काम कर रहा है तो इस परकास से आप लोगों ने 73 में इसका स्थावना किया गया था यह इंपोर्टेंट है तो आप लोग जानकारी को दिहान रखेंगे